Hello friends, Foundations of R software के कोर्स में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आपको याद होगा कि पिछले लेक्चर्स में हम लोगों ने मैथमेटिकल ऑपरेशंस के बारे में बात किया था और हमने स्केलर वर्सेस स्केलर, स्केलर और डेटा वेक्टर और साथ ही डेटा वेक्टर्स के बीच में हमारे एडिशन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, सब्ट्रैक्शन ये वाले ऑपरेशंस कैसे होते हैं उसके बारे में सीखा था। अब हमारे पास कुछ और भी मैथमेटिकल ऑपरेशंस हैं जिनका हमको इस्तेमाल अपनी प्रोग्रामिंग में पड़ता है। तो इस लेक्चर में हम अपने पावर ऑपरेशन, मॉडुलो डिवीज़न और इंटीजर डिवीज़न के बारे में बात करेंगे। और इनके जो ऑपरेशंस होते हैं वो बिल्कुल उसी तरह से हो रहे हैं जिस तरह से हमारे एडिशन, मल्टीप्लिकेशन, सब्ट्रैक्शन, डिवीज़न हो रहे थे। तो इस लेक्चर में आपको बेसिकली ये समझने की कोशिश करनी है कि ये हमारे ऑपरेशंस कैसे होते हैं। अब उन्हीं ऑपरेशंस को जब हम स्केलर और डेटा वेक्टर के बीच में या डेटा वेक्टर्स के बीच में करेंगे तो उनकी जो बेसिक मेथडोलॉजी है वो वही रहेगी जो आपने पहले सीखी है, तो आपको समझने में कोई दिक्कत भी नहीं आएगी। तो चलिए हम इस लेक्चर की शुरुआत करते हैं और देखते हैं कि ये ऑपरेशन हम आर सॉफ्टवेयर में कैसे कर सकते हैं। देखिए, अब आपने एक ऑपरेशन पढ़ा होगा, जैसे हम लिखते हैं टू क्यूब। टू क्यूब क्यूब का क्या मतलब होता है? दो इंटू दो इंटू दो, इसको हम तीन बार करते हैं। अब यह ऑपरेशन अगर मुझको अपने आर सॉफ्टवेयर में करना है तो उसको किस प्रकार से किया जाए। अब यहाँ पे ये जो हमने टू क्यूब लिखा हुआ है इसको हम ऐसे लिख सकते हैं टू हैट थ्री। ये जो हैट है ये आपकी एक कीबोर्ड में इस तरह की की होती है, या इसका दूसरा तरीका ये है हम हैट की जगह यहाँ पे दो स्टार लिखते हैं। तो ये जो ऑपरेशन होते हैं ये हैट या डबल स्टार, इनको हम कहते हैं ये हमारा पावर ऑपरेटर है, या हिंदी में हम उसको बोलते हैं घात।
तो अब अगर मान लीजिए कि हमको अगर टू क्यूब की वैल्यू निकालनी अगर है तो इसको हम अपने आर सॉफ्टवेयर में कैसे लिखेंगे? जैसे देखिए टू क्यूब निकालने के लिए टू हैट थ्री, अब two into two into two आप जब करेंगे तो आपका उत्तर क्या आएगा? आठ। और इसी ऑपरेशन को अगर हम मान लीजिए स्टार के फॉर्म में लिखना चाहें तो हैट की जगह हम यहाँ पे दो स्टार लिख देंगे और ये हमारा फिर भी हमारा आंसर आएगा आठ। आपको ध्यान होगा कि ये जो सिंगल स्टार होता है ये तो मल्टीप्लिकेशन के लिए होता है और जो डबल स्टार है ये हमारा पावर ऑपरेटर है। और यहाँ पे देखिए अगर आप इसको आर कंसोल में करने की कोशिश करेंगे तो आपको इसी तरह का आउटकम मिलेगा। अब इसी में आपको अगर मान लीजिए स्क्वायर रूट ऑफ टू की वैल्यू निकालनी है तो स्क्वायर रूट ऑफ टू की वैल्यू निकालने को आप कैसे लिखते हो? Two raise to the power of one by two, और इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो two raise power of zero point five. और इसको अगर हम अपने आर की भाषा में लिखना चाहें तो हम ऐसे लिखते हैं टू हैट ज़ीरो पॉइंट फाइव, या हम इसको दो और साथ में दो स्टार और ज़ीरो पॉइंट फाइव ऐसा भी लिख सकते हैं। तो ये आपको स्क्वायर रूट ऑफ टू की वैल्यू दे देगी। तो जैसे देखिए यहाँ पर मैंने आपको स्क्वायर रूट ऑफ टू निकालने के लिए दिखाया है, आप इसको टू हैट ज़ीरो पॉइंट फाइव लिख सकते हैं, जिसका उत्तर आ जाएगा वन पॉइंट फोर वन फोर। और इसी को आप अगर आप स्टार के माध्यम से लिखेंगे तो ये two double star zero point five हो जाएगा और इसका उत्तर आ जाएगा वन पॉइंट फोर वन फोर। अब अगर आपको one upon square root of two की वैल्यू निकालनी है तो उसको आप कैसे निकालेंगे? आप इसको two raise the power of minus one upon two लिख सकते हैं और इसको हम two raise power of minus zero point five लिख सकते हैं। और इसको अगर हम अपने आर की भाषा में लिखना चाहें तो two hat minus zero point five लिख सकते हैं या हम इसको two double star minus zero point five लिख सकते हैं। और इसमें से आपको कोई कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए कि जब ये आर इसको ऑपरेट करेगा तो पहले ये माइनस साइन को करेगा कि पहले ये डबल स्टार को करेगा। इसमें तो आपने पकड़ रखा हुआ है गणित के नियम कि सबसे पहले पावर ऑपरेटर ऑपरेट होते हैं, उसके बाद में हमारे बाकी सिंबल होते हैं। आपने बॉडमास का नियम भी पढ़ के रखा हुआ है। तो इसी तरीके से अगर मुझको one upon square root of two की वैल्यू निकालना अगर है तो उसको हम यहाँ पे two hat minus zero point five के फॉर्म में अगर हम लिखेंगे तो आपको यहाँ पर value zero point seven zero seven one zero six eight मिल जाएगी। और यही देखिए यहाँ पर इसका आपका आर का आउटकम भी है।
तो अब हम चलिए आगे बढ़ने के पहले हम आपको ये ऑपरेशन आर सॉफ्टवेयर में करके हम आपको दिखा देते हैं। तो अब जैसे आपको निकालना है थ्री स्क्वायर, तो आपने देखिए लिख दिया थ्री हैट टू और इसका उत्तर आ गया नाइन। और इसी काम को आप अगर थ्री डबल स्टार टू भी कर देंगे तो देखिए इसका उत्तर आ जाएगा नाइन। अब इसी में अगर आपको स्क्वायर रूट ऑफ थ्री निकालना है तो आप कैसे लिखेंगे, थ्री हैट ज़ीरो पॉइंट फाइव। और आपको पता है कि स्क्वायर रूट ऑफ थ्री कितना होता है, one point seven three two zero five one. और अगर आपको one upon square root of three निकालना है तो आप क्या करेंगे, आप three hat minus zero point five कर देंगे तो आपको देखिए यहाँ पर ये वैल्यू मिल जाएगी। उसी तरीके से आप अगर यहाँ पे कोई भी ऑपरेशन आप अगर करना चाहते हैं, जहाँ पर आप अवर ऑपरेशन को करना चाहते हैं, आप उनको बहुत आसानी से कर सकते हैं। अब हम आपको यही जो हमारे पावर ऑपरेटर्स हैं, ये अभी मैंने आपको स्केलर्स के बीच में करके दिखाया। अब मैं आपको इनको डेटा वेक्टर्स के, के साथ करके दिखाता हूँ। तो मैं पहला केस लेता हूँ जहाँ पर मैंने एक डेटा वेक्टर लिया हुआ है और उसके बाद में पावर ऑपरेटर जो हमारा है ये हमारा स्केलर है। तो अब देखिए यहाँ पे हमारे वही वाले नियम जो हमने पहले फॉलो करे हुए हैं वही यहाँ पर काम करते जाएंगे। जैसे कि अगर हमने क्या हुआ है C two three five seven hat two, तो ये हैट टू जो हमारा है ये हमारा टू के ऊपर आ जाएगा, ये हमारा थ्री के ऊपर आ जाएगा, ये हमारा फाइव के ऊपर आ जाएगा और ये हमारा सेवन के ऊपर आ जाएगा। जैसे देखिए मैंने ये लिखा हुआ है और इसका उत्तर आपको two square four, three square nine, five square twenty five और सेवन स्क्वायर फोर्टी नाइन मिल जाएगा। और ये इसका एक स्क्रीनशॉट भी है। अब हम एक काम करते हैं, हम यहाँ पे अब दोनों वैल्यूज़ को हम डेटा वेक्टर के फॉर्म में ले सकते हैं। अब देखिए पहला ऑपरेशन तो यही है कि हम दोनों डेटा वेक्टर में, में जो नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं दोनों डेटा वेक्टर की जो लंबाई को बराबर ले लें, तो उसमें भी हमारा वही वाला ऑपरेशन होगा जैसे आपने पहले किया है। हम उदाहरण के लिए यहाँ पे देखिए एक डेटा वेक्टर लेते हैं जिसमें हमारे पास चार एलिमेंट्स हैं और अगला जो हमारा डेटा वेक्टर इसमें हमारे दो एलिमेंट्स हैं।
कौन कौन से हैं? दो और तीन। अब जब हमारा इसका पावर ऑपरेशन होगा तो किस तरीके से होगा? यह टू और थ्री उठ करके यहाँ पर आएगा और ये जो हमारे पहले दो पोजीशन पर नंबर हैं, ये उसी ऑर्डर में यहाँ पे टू और थ्री इनके ऊपर आकर के बैठ जाएगा। और फिर उसके बाद फिर से हमारा ये टू और थ्री यहाँ से उठेगा और ये यहाँ पर आएगा और ये टू और थ्री इन बाकी दो नंबर्स के ऊपर आकर के बैठ जाएगा। तो देखिए आपको क्या उत्तर मिल गया, टू स्क्वायर फोर और ये ये हुआ, फिर थ्री क्यूब ट्वेंटी सेवन, फिर फाइव स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, फिर सेवन क्यूब थ्री फोर्टी थ्री। और यही चीज़ आप अगर आर सॉफ्टवेयर में करके देखेंगे तो भी आपको यही आउटकम मिलेगा। ये इसका स्क्रीनशॉट भी दिया है मैंने आपको। अब इसी में आप अगर आपको मैं एक और उदाहरण दिखाता हूँ जहाँ पर मैं दोनों डेटा वेक्टर्स में दोनों की लंबाई को बढ़ा देता हूँ, लेकिन मैंने यहाँ पे ध्यान रखा हुआ है कि जो, जो हमारा दूसरा डेटा वेक्टर है उसमें जो हमारे, जो उसकी लंबाई है वह पहले डेटा वेक्टर की लंबाई का एग्जैक्ट मल्टीपल हो। तो जैसे देखिए मैंने एक ये डेटा वेक्टर लिया हुआ है, इसमें इसके अंदर हमारे यहाँ पे छः एलिमेंट्स हैं और दूसरा डेटा वेक्टर मैंने लिया है इसमें हमारे पास तीन एलिमेंट्स हैं। अब ये क्या होगा, यह टू थ्री फोर ये पूरा पूरा उठेगा और ये यहाँ पे टू थ्री फोर पूरा पूरा उठ करके यहाँ पर आ जाएगा। अब इसके बाद हमारे पास बाकी संख्या बची हुई है, तो फिर से यह टू थ्री फोर उठेगा और ये उठ करके यहाँ पे टू थ्री फोर उठ करके आ जाएगा। तो अब देखिए आपका क्या हो गया ऑपरेशन, आपका ये हो गया वन स्क्वायर जो हो गया वन, ये वैल्यू आ गई, फिर हो गया टू क्यूब, ये देखिए ये हो गया और ये वैल्यू हो गई एट, फिर हो गया three raise power of here four, देखिए ये हो गया और इसकी वैल्यू आ गई एट्टी वन। इसके बाद में जब आपका फिर से आया तो आपका वैल्यू हो गया फोर स्क्वायर, जो देखिए ये फोर स्क्वायर है, इसकी वैल्यू आ गई सोलह। फिर आपका है फाइव क्यूब, ये देखिए यही फाइव क्यूब है और ये इसकी वैल्यू आ गई एक सौ पच्चीस। और फिर आपका है six raise power of four जो ऐसे लिखा हुआ है और इसकी वैल्यू आ गई one thousand two hundred and ninety six. और यही ऑपरेशन आप अगर अपने आर सॉफ्टवेयर में करेंगे तो भी देखिए आपको ऐसे ही दिखाई पड़ेगा। तो इसको समझने में तो कोई समस्या नहीं है। अब हम एक और उदाहरण लेते हैं जहाँ पे हम अपने दूसरे डेटा वेक्टर की जो लेंथ है उसको हम पहले डेटा वेक्टर का एग्जैक्ट मल्टीपल नहीं लेते हैं। तो इस कार्य को करने के लिए मैंने देखिए यहाँ पे एक डेटा वेक्टर लिया है जिसमें हमारे पास चार एलिमेंट हैं और दूसरा डेटा वेक्टर लिया हुआ है, यहाँ पे हमारे पास तीन एलिमेंट्स हैं, दो तीन चार। और इसके ऊपर जब हम अपना पावर ऑपरेटर लगाएंगे तो क्या होगा, एग्जैक्टली वही प्रोसेस होगी। ये दो तीन चार उठ करके आएगा और ये यहाँ पर जो पहले तीन नंबर हैं इनके ऊपर आकर के बैठ जाएगा। अब जब हमारे पास यहाँ पे आगे संख्या बची हुई है तो फिर से यह दो तीन चार उठेगा और ये यहाँ पे आके बैठ जाएगा। तो यहाँ तो दो है लेकिन तीन चार के लिए यहाँ पे कोई भी जगह नहीं है, तो यह दो तीन चार हमारा इसके ऊपर आ जाएगा। अब ये क्या करेगा, तो जो पहला नंबर हमारा है टू स्क्वायर, ये देखिए यही है टू स्क्वायर और ये इसकी इसकी वैल्यू आ जाएगी फोर। फिर उसके बाद में आपका अगला नंबर क्या है, थ्री क्यूब, ये देखिए यही लिखा हुआ है थ्री क्यूब और इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी ट्वेंटी सेवन। आपका थर्ड नंबर क्या है, five raise power of here four, ये मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी सिक्स ट्वेंटी फाइव। और इसके बाद में जो आपका चौथा नंबर है ये क्या है, सेवन स्क्वायर, और ये देखिए ये लिखा हुआ है और इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी फोर्टी नाइन। अब इसके आगे कुछ है ही नहीं, तो आर अब कंफ्यूज हो गया कि आगे क्या किया जाए, तो उसने आपको यहाँ पे एक वार्निंग मैसेज दे दी कि longer object length is not a multiple of the shorter object length. और देखिए यही आउटकम आपको जब आप इसको आर सॉफ्टवेयर में करने की कोशिश करेंगे तो आपको दिखाई देगा। तो सबसे पहले हम इन चीज़ों को आर सॉफ्टवेयर में करने की कोशिश करते हैं, आपको दिखाते हैं और फिर हम आगे की बात करते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने एक, एक वेक्टर ले लिया टू थ्री फोर फाइव और इसको मैंने सबसे पहले एक मैंने यहाँ पे इसको स्क्वायर कर दिया, पावर ऑपरेटर ले लिया दो, और जब हम इसको यहाँ पर करते हैं तो आपने देखा कि ये जो स्क्वायर है ये यहाँ पे हर एक एक के ऊपर ऑपरेट हो गया, two square, three square, four square, five square. इसकी वैल्यू कितनी आ गई, फोर नाइन सिक्सटीन ट्वेंटी फाइव। कोई इशू नहीं है। अब हम एक काम करते हैं कि यहाँ पे ज़रा हम इसमें से दोनों को हम डेटा वेक्टर के फॉर्म में ले लेते हैं और सपोज़ हम इसमें से इसका डेटा वेक्टर लेते हैं फाइव थ्री टू फोर, दोनों की लंबाई बराबर है, इसमें भी आपके चार एलिमेंट्स हैं और दूसरे डेटा वेक्टर के अंदर भी चार एलिमेंट्स हैं, तो ये क्या हो जाएगा, ये जो फाइव थ्री टू फोर ये इन नंबर्स के ऊपर आकर के बैठ जाएगा और इसमें से पावर ऑपरेशन हो जाएगा। कैसे, Two raised power of five, two two जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू जा thirty two. Then three cube which is twenty seven, फिर फोर स्क्वायर ये कितना होगा सोलह, पाँच रेज पावर ऑफ फोर, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फाइव ज़ा हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, हंड्रेड ट्वेंटी फाइव five ज़ा सिक्स ट्वेंटी फाइव। तो देखिए ये आ गया। अब हम एक काम करते हैं, इसमें से इन चार एलिमेंट्स की जगह हम यहाँ पे खाली दो एलिमेंट रखते हैं। तो पहले डेटा वेक्टर में हमारे पास चार वैल्यूज़ हैं टू थ्री फोर फाइव, और दूसरे डेटा वेक्टर में हमारे पास सिर्फ दो वैल्यूज़ हैं, पाँच और तीन। अब इसको देखिए हम ऑपरेट करेंगे तो क्या होगा, ये पाँच और तीन सबसे पहले जो हमारी प्रथम दो संख्याएं इसके ऊपर आएगा तो ये बन जाएगा टू की पावर फाइव, ये हो गया थर्टी टू, थ्री क्यूब फिर हो जाएगा ट्वेंटी सेवन, फिर ये हो गया फोर इस पावर ऑफ फाइव, तो ये आ जाएगा वन जीरो टू फोर, और फाइव क्यूब ये हो जाएगा आपका हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। और इसी में आप अगर मान लीजिए कि अगर आप एक यहाँ पे कोई और नंबर लेते हैं फाइव थ्री टू, अब इस केस में क्या है कि आपके दूसरे डेटा वेक्टर में जो अंकों की संख्या है वह पहले डेटा वेक्टर के एग्जैक्टली मल्टीपल नहीं है। अब इसको हम देखिए यहाँ पर एंटर करते हैं तो क्या होगा, ये जो फाइव थ्री टू है ये हमारा टू थ्री फोर के ऊपर पावर ऑपरेटर की तरह आ जाएगा और पाँच के ऊपर हमारा आ जाएगा पाँच, लेकिन उसके आगे थ्री और टू को बैठाने के लिए कोई जगह नहीं है तो ये हमको वार्निंग दे देगा। तो हमारा उत्तर क्या आ जाएगा, two is power of five thirty two, three cube twenty seven, four square सोलह और five is power of five three one two five. उसके साथ में इसने हमको दे दिया वार्निंग मैसेज। तो आप ये देख सकते हैं कि इस आर सॉफ्टवेयर में इस तरह के ऑपरेशन को करना बहुत कठिन काम नहीं है और ये बिल्कुल उसी पैटर्न पे हो रहा है जिस पैटर्न पर आपने अपने पहले के ऑपरेशंस करके रखे हुए हैं। अब इस पावर ऑपरेशन के बाद हम आपको एक और कॉन्सेप्ट देना चाहेंगे जो हमारे इंटीजर डिवीज़न का है। अब देखिए इंटीजर डिवीज़न बहुत ही आसान सी चीज़ होती है। अब अगर आप देखोगे कि हम लोग ने बचपन में सीखा था कि अगर हम दो को दो से भाग देते हैं तो उत्तर आता है टू वन ज़ा टू और रिमाइंडर हमारा कितना आता है शून्य। तो हर एक इस भाग करने के दो आउटकम होते हैं, एक तो यह वैल्यू है वन और दूसरी वैल्यू है ज़ीरो। तो अगर हमारा कभी उद्देश्य होता है कि हम खाली इस वन को प्राप्त करना चाहते हैं और कभी हम इस खाली रिमाइंडर को प्राप्त करना चाहते हैं, तो जब भी कभी हम इस वन को प्राप्त करना चाहेंगे, इसको हम इंटीजर डिवीज़न के थ्रू प्राप्त कर सकते हैं। और अगर हम खाली रिमाइंडर को प्राप्त करना चाहेंगे तो उसके लिए हमारे पास मॉडुलो डिवीज़न होता है, उसके द्वारा हम प्राप्त कर सकते हैं। तो अब सवाल यह है कि आर सॉफ्टवेयर में ये इंटीजर और मॉडुलो डिवीजन्स किस प्रकार से करे जाए। अब देखिए हम आपको एक और उदाहरण लेते हैं कि अगर आप पाँच को दो से भाग करेंगे तो क्या उत्तर आएगा, टू टू ज़ा फोर, फाइव फोर ज़ा वन, तो ये वैल्यू देखिए आ गई टू और ये वैल्यू आ गई हमारी रिमाइंडर आ गया वन। उसी तरीके से आप अगर साथ में तीन को अगर भाग करेंगे तो ये उत्तर आ जाएगा थ्री टू ज़ा सिक्स और इसमें से रिमाइंडर कितना आ जाएगा वन। तो आर सॉफ्टवेयर में इस इंटीजर डिवीजन का मतलब होता है कि इसका जो उत्तर आएगा उसमें से हमारा जो रिमाइंडर पार्ट है उसको हम इग्नोर कर देंगे। और इस इंटीजर डिवीजन को करने का हमारा ऑपरेटर होता है इस तरीके का, ये जब परसेंटेज का साइन है, फिर ये बैक स्लैश, उसके बाद में फिर से परसेंटेज का साइन लिखना है। तो जब हम ये इसको अगर हम टू इंटीजर डिवीजन बाई टू करते हैं तो ये क्या चीज़ हो जाएगी, ये यही चीज़ तो होगी जो हमने करी है। और यहाँ पर ये जो वैल्यू आई है वन, यही वैल्यू तो देखिए इसका उत्तर आ रहा है वन। और उसी तरीके से अगर हम मान लीजिए फाइव इंटर डिवीजन बाई टू करते हैं तो हमारा यहाँ पे उत्तर कितना आ रहा है दो, यही कार्य तो है, तो ये दो उठ करके देखिए यहाँ पे उत्तर में आ गया। और जब हम इंटीजर डिवीजन में सात को तीन से भाग करते हैं तो ये ऑपरेशन हमारा यही तो है, यहाँ पे उत्तर हमारा आता है दो, यही उत्तर तो हमारा यहाँ पे देखिए आ रहा है दो। तो यहाँ पे हमने आपको दिखाया कि जब हम स्केलर्स के बीच में इंटीजर डिवीजन करते हैं तो हमारा इसका ऑपरेटर क्या है और इसका उत्तर क्या आता है। अब हम इसी बात को आगे बढ़ाते हैं और हम अपने इस स्केलर को डेटा वेक्टर में कन्वर्ट करने की कोशिश करते हैं। तो देखिए पहला मैंने वैल्यू ले ली डेटा वेक्टर और दूसरी वैल्यू हमने ले ली स्केलर। अब इसके अंदर भी एग्जैक्टली वही ऑपरेशंस होंगे जो हमने पहले करके रखे हैं। यह है हमारा जो इंटीजर डिवीजन है, ये हमारा हर एक वैल्यू के ऊपर आकर के ऑपरेट हो जाएगा।
और आप अगर देखेंगे तो जब ये हमारा टू पहली वैल्यू पे आता है तो हो जाएगा two integer division by two, three integer division by two, five integer division by two, seven integer division by two. और जब आप दो को दो से भाग करेंगे तो आपका पूर्णांक आएगा एक, आंसर आ गया वन। जब आप तीन को दो से भाग करेंगे तो हो गया टू वन ज़ा टू, आपका रिमाइंडर आएगा वन और पूर्णांक आएगा एक, तो ये देखिए आ गया एक। और उसी तरीके से आप जब पाँच को दो से इंटीजर डिवीजन करेंगे तो आपका उत्तर आ जाएगा दो, और जब सात को करेंगे तो आ जाएगा तीन। क्यों? तो ये देखिए टू फाइव ज़ा टू टू ज़ा फोर, रिमाइंडर बच गया वन, और सात को आप जब दो से करते हो टू टू थ्री या सिक्स और रिमाइंडर बच गया वन। और यही देखिए आउटकम आपको अपने स्क्रीनशॉट से में भी दिखाई पड़ रहा है कि जब आप इसको आर में करोगे तो आपको कैसे दिखाई पड़ेगा। अब हम एक काम करते हैं, अब हम दोनों नंबर्स को हम डेटा वेक्टर के फॉर्म में ले आते हैं। तो यहाँ भी बहुत ही आसान है, जिस तरह से हमारे पास पहले के ऑपरेशन हो रहे थे वही ऑपरेशंस हमारे यहाँ भी होते जाएंगे। देखिए ये हमारा डेटा वेक्टर है जहाँ पे हमने एक किसकी लंबाई हमारी है चार, और दूसरा डेटा वेक्टर हमने लिया है जिसकी लंबाई है दो। दूसरे डेटा वेक्टर की भी लंबाई चार हो सकती है, उसमें भी कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन उसका भी ऑपरेशन वैसे ही होगा जिस तरीके से बाकी ऑपरेशन हो रहे थे। अब हम देखिए यहाँ पे देखते हैं कि अगर ये इंटीजर डिवीजन यहाँ पे होता है तो सबसे पहले ये टू और थ्री यह उठ करके यहाँ पर आ जाएगा, और ये जो पहली दो संख्याएं लिखी हुई हैं उनके साथ में आप ये देखिए दो का दो के साथ में इंटीजर डिवीजन और तीन का तीन के साथ में इंटर डिवीजन हो जाएगा, और जिसका उत्तर आ जाएगा एक एक। और उसी तरीके से अगर हम फिर से इसको दो तीन को हम यहाँ पर लाएंगे तो ये हमारा इस दो तीन पर आ जाएगा पाँच और सात के ऊपर, और ये हो जाएगा पाँच डिवाइडेड बाई दो और सात डिवाइडेड बाई तीन, और दोनों का उत्तर आपका क्या आ जाएगा दो दो। तो आप अगर ध्यान देंगे तो ये वही तो रूल है जो आपने एडिशन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, सब्ट्रैक्शन में लगाया है। और ये देखिए इसका स्क्रीनशॉट भी है। और यहीं पर अब हमने जिस प्रकार से बाकी उदाहरण लिए हुए हैं उसी तरह से अगर हम यहाँ पे दो डेटा वेक्टर ऐसे ले लें जहाँ पर पहले डेटा वेक्टर की लेंथ और दूसरे डेटा वेक्टर की लेंथ एग्जैक्ट मल्टीपल ना हो, जैसे आपने पहले वाले में देखा था कि पहले डेटा वेक्टर की लेंथ क्या थी, चार, और दूसरे की थी दो, तो ये एग्जैक्ट मल्टीपल था तो उसमें कोई दिक्कत नहीं आई। लेकिन अब हमारे पास क्या है, पहले डेटा वेक्टर में हमारे पास इसकी लंबाई है तीन, दो तीन पाँच, और दू-, दूसरे डेटा वेक्टर की लंबाई है दो, जहाँ पे दो संख्याएं हैं, दो और तीन। अब जब आप यहाँ पे इंटीजर डिवीजन करेंगे तो यह टू और थ्री दोनों यहाँ पर उठ करके यहाँ पर आएंगे और ये सबसे पहले यहाँ पे इनके साथ में मिल करके इंटीजर डिवीजन कर देंगे, तो यह आपका हो जाएगा two integer division by two and three integer division by three, और इसका उत्तर आ जाएगा एक और एक। अब इसके बाद में ये फिर से दो और तीन यहाँ से उठेंगे और ये यहाँ पर आएंगे और ये पाँच के साथ में दो का इंटर डिवीजन होगा जो यहाँ पे हो रहा है, लेकिन इस तीन के साथ में इंटर डिवीजन करने के लिए पहले डेटा वेक्टर में कोई संख्या नहीं है तो यहाँ पे कुछ नहीं हो पाएगा, और पाँच इंटर डिवीजन टू का जो उत्तर है ये आ जाएगा दो, और बाकी के साथ में कोई वैल्यू नहीं है तो यहाँ पे हमारा आर हमको एक वार्निंग मैसेज दे देगा कि यहाँ पर जो भी हमारा छोटा डेटा वेक्टर है उसकी लंबाई बड़े डेटा वेक्टर के एग्जैक्ट मल्टीपल नहीं है। तो आप ये देख लीजिए कि ये कहीं पे मिस्टेक हो रही है या आप इसको स्वयं कर रहे हैं, और यही आपको देखिए यहाँ भी स्क्रीनशॉट मिल जाएगा। अब हम इसी ऑपरेशन को अपने इस आर सॉफ्टवेयर में करने की कोशिश करते हैं और आपको हम दिखाते हैं कि इसमें से इसको किस तरीके से ऑपरेट किया जाता है। अब हम देखिए यहाँ पे करते हैं फाइव इंटीजर डिवीज़न बाई टू, तो टू टू ज़ा फोर, तो देखिए उत्तर आ जाएगा टू और रिमाइंडर बचेगा वन। उसी तरीके से अगर हम मान लीजिए फाइव इंटीजर डिवीज़न बाई फोर करते हैं तो उत्तर आ जाएगा एक, क्यों फोर वन ज़ा फोर और रिमाइंडर बचेगा एक। अब हम यहाँ पर जो पहली संख्या है उसको हम डेटा वेक्टर में कन्वर्ट करते हैं। सपोज मैंने कर दिया से सिक्स और सेवन, एट और नाइन, और जो दूसरी वैल्यू है उसको हम अभी यहाँ पर स्केलर ही रखते हैं। तो जैसे मैंने कर दिया मान लीजिए पाँच। अब आप देखेंगे क्या होगा, ये जो इंटीजर डिवीज़न है पाँच से ये इस हर एक संख्या में हो जाएगा, और जब आप इसका उत्तर देखेंगे तो आ जाएगा एक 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 एक। क्यों? छः में जब आप पाँच का डिवीज़न करेंगे तो पूर्णांक आएगा एक, सात में, में पाँच का डिवीज़न करेंगे तो पूर्णांक आएगा एक, आठ में करेंगे, नौ में करेंगे तो पूर्णांक आएगा एक। इसी चीज़ को अगर आप यहाँ पे मान लीजिए कि अगर आप तीन से कर देते हैं को देखिए आपका उत्तर क्या हो जाएगा, छः से करेंगे तीन का तो थ्री टू ज़ा सिक्स, सेवन में टू ज़ा थ्री टू ज़ा सिक्स, उसके आगे काम पूर्णांक नहीं आएगा, और थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो ये तीन आ गया। अब इसी में अगर हम मान लीजिए दोनों नंबर्स को अगर हम एक डेटा वेक्टर ले लेते हैं, जैसे कि दो तीन चार पाँच, तो अब इसमें से देखिए दोनों डेटा वेक्टर्स हमारे बराबर लंबाई के हैं। तो ये जो टू थ्री फोर फाइव है इसका इंटीजर डिवीज़न इसमें सिक्स सेवन एट नाइन के साथ में क्रमशः हो जाएगा और आप अगर आउटकम देखेंगे तो ये ऐसा आ जाएगा थ्री टू टू वन, क्योंकि छः का दो के साथ में इंटीजर डिवीज़न है, सात का तीन के साथ में है, आठ का चार के साथ में है और नौ का पाँच के साथ में है। अब हम इसी में अपने इस डेटा वेक्टर की लंबाई को छोटा कर देते हैं और हम छोटा ऐसे करते हैं कि जो छोटा डेटा वेक्टर उसकी लंबाई है दो और बड़े वाले की डेटा वेक्टर की लंबाई है चार, तो ये उसका एग्जैक्ट मल्टीपल है। आप जब करेंगे तो देखिए टू और थ्री सबसे पहले इंटीजर डिवीज़न छः और सात को क्रमशः करता है, तो उत्तर आ जाएगा टू थ्री ज़ा सिक्स और थ्री टू ज़ा सिक्स, तो ये, ये इसका टू आ गया। अब यही दो और तीन फिर आठ और नौ को इंटीजर डिवीज़न कर देंगे, उत्तर आ जाएगा टू फोर ज़ा एट और थ्री थ्री ज़ा नाइन। अब यहाँ पर अगर हम इसी कार को अगर हम यहाँ पे मान लीजिए टू थ्री फाइव कर देते हैं, अर्थात मैंने यहाँ पे क्या किया कि जो दूसरे डेटा वेक्टर की लंबाई है या पहले डेटा वेक्टर की लंबाई का एग्जैक्ट मल्टीपल नहीं है, तो देखिए क्या आ जाएगा, इस तरह का उत्तर आ जाएगा हमारा। जो टू थ्री फाइव है ये हमारा सिक्स सेवन एट जो हमारे फर्स्ट थ्री प्लेसेस पर नंबर हैं, थ्री जो पहली तीन पोजीशंस पर नंबर हैं उनके साथ में इंटीजर डिवीजन करेगा और फिर जो बचा हमारा नौ उसके साथ में दो का इंटीजर डिवीजन होगा तो हो गया टू फोर ज़ा एट, तो ये फोर आ गया। अब उसके बाद में कुछ भी नहीं बचा है तो ये हमको यहाँ पे वार्निंग मैसेज दे देगा। तो आपने देखा कि इसके अंदर भी जो भी हमारे ऑपरेशंस होते हैं इस इंटीजर डिवीज़न को लेकर के, ये भी बिल्कुल उसी तरीके से है कैसे हमारे बाकी ऑपरेशंस होते थे। इसके बाद हम अपने इस लेक्चर के अंतिम टॉपिक पे आते हैं और जहाँ पे हम आपको मॉडुलो डिवीज़न के बारे में बताएंगे। तो मॉडुलो डिवीज़न को हम जैसे एक हमारा पॉपुलर नाम है, हम कहते हैं एक्स मॉड वाई। तो ये क्या चीज़ होती है, जैसा मैं आपको अभी मैं बता भी चुका हूँ कि जब आप दो को दो से आप डिवाइड करेंगे तो आपका आ जाएगा पूर्णांक आ जाएगा एक, टू वन ज़ा टू, और रिमाइंडर कितना बच जाएगा ज़ीरो। और उसी तरीके से अगर हम तीन को दो से भाग देते हैं तो आ जाएगा टू वन ज़ा टू और हमारा यहाँ पर रिमाइंडर कितना बच जाएगा एक। और उसी तरीके से अगर हम सात को तीन से भाग देते हैं तो हो जाएगा थ्री टू ज़ा सिक्स और, और हमारा रिमाइंडर बचेगा वन। और उसी तरह से अगर हम सात को चार से भाग देते हैं तो ये हो जाएगा फोर वन ज़ा फोर और रिमाइंडर बचेगा हमारा थ्री। तो ये जो मॉडुलो, मॉडुलो डिवीज़न है ये हमको इस प्रक्रिया में जब हम किन्हीं दो नंबर को आपस में भाग देते हैं जो उनका रिमाइंडर बचता है ये उसकी वैल्यू देता है।
और इस मॉडुलो डिवीज़न को करने का हमारा ऑपरेटर होता है वो ऐसा है, दो बार परसेंटेज साइन आपको लिखना है। तो जैसे कि अगर हम कहें कि ये लिखा हुआ है दो परसेंटेज परसेंटेज साइन दो, इसका मतलब है दो मॉड दो, अर्थात कि दो को दो से डिवाइड करो और जो उसका रिमाइंडर आता है उसको आप यहाँ पे लिखो। तो अगर आप देखोगे दो को दो को जब आप दो से दो को जब आपने भाग दिया तो उसका रिमाइंडर कितना आया, ज़ीरो, और यही चीज़ तो यहाँ पर दिखाई गई है। अब आप अगर ये देखें, अगला सवाल देखेंगे, अगला उदाहरण, तो यह है थ्री मॉड टू, अर्थात तीन को दो से भाग दो और जो भी रिमाइंडर बचे वो है एक, उसका उत्तर लिखो। तो ये देखिए हो गया एक। जो हमारा अगला उदाहरण है उसमें क्या है, सात को तीन से भाग दो और जो भी रिमाइंडर बचे उसको लिखो। तो आप देखेंगे तो ये सेवन मॉड थ्री हो गया और इसका उत्तर हो गया एक। अब जो हमारा अगला उदाहरण है उसमें क्या है, सेवन मॉड फोर, अर्थात सात को चार से भाग दो और जो भी उत्तर बचे उसका रिमाइंडर आए उसको आप यहाँ पर लिख दीजिए। रिमाइंडर कितना हो गया, तीन। तो ये हमारे देखिए मॉडुलो डिवीज़न है, लेकिन यहाँ पर मॉडुलो डिवीज़न में मैंने जो आपको बताया है, यहाँ पर मैंने दोनों नंबर्स को स्केल ले लिया हुआ। अब इस हम जिस तरीके से हमने इंटीजर डिवीज़न में किया था, यहाँ भी हम उसको आगे लेकर के चलते हैं और अपने इन नंबर्स को डेटा वेक्टर के फॉर्म में लिखने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले हम जो हमारा पहला वैल्यू है उसको हम डेटा वेक्टर के फॉर्म में लिखते हैं। तो ये देखिए इस डेटा वेक्टर में हम की जो हमारी लंबाई कितनी है, चार, इसमें चार वैल्यूज़ हैं, दो, तीन, पाँच और सात। और इसको हम मॉडुलो डिवीज़न करते हैं दो के साथ में। तो उसमें से क्या होगा, ये जो मॉडुलो डिवीज़न है ये हमारा हर एक एलिमेंट के साथ में दो, तीन, पाँच और सात के साथ हो जाएगा। और इसका उत्तर देखिए क्या हो जाएगा, दो को हम जब दो से मॉडुलो डिवीज़न करेंगे तो हमारा उत्तर आ जाएगा ज़ीरो। क्यों? क्योंकि दो को दो से आप जब भाग देंगे तो आपका रिमाइंडर क्या बचेगा, शून्य। और जब हम इस तीन को दो से मॉडुलो डिवीज़न करेंगे कुछ ऐसा, तो हमारा उत्तर क्या आएगा, एक। क्यों? इसका हमारा रिमाइंडर क्या बचेगा, एक। और उसी तरीके से हम अगर पाँच और सात को अगर हम दो से मॉडुलो डिवीज़न करेंगे, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, आपको उत्तर मिलेगा एक, क्योंकि दोनों के केस में रिमाइंडर एक एक आएगा। तो आप अगर ध्यान देंगे इसका भी जो ऑपरेशन का तरीका है ये बिल्कुल वैसे ही है जैसा आपने पहले के केस में किया हुआ है। और ये देखिए इसका स्क्रीनशॉट है।
अब हम क्या करते हैं, दोनों नंबर को हम डेटा वेक्टर के फॉर्म में कर देते हैं। तो देखिए, जैसे मैंने पहला डेटा वेक्टर लिया, इसकी इसकी लंबाई है चार, इसमें चार एलिमेंट्स हैं, दो तीन पाँच सात, और दूसरे डेटा वेक्टर की हमारी लंबाई है दो तीन, इसमें हमारे पास दो डेटा वेक्टर, दो डेटा वैल्यूज़ हैं। अब इसका भी देखिए ऑपरेशन बिल्कुल वैसे ही होगा जैसे आपने पहले किया था। और यहाँ पे आप अगर ध्यान देंगे, हमारे पास दोनों ऑप्शंस हैं कि हम दोनों डेटा वेक्टर्स की लंबाई सेम रह सकते हैं, और अगर अलग अगर है तो उसका एग्जैक्ट मल्टीपल हो सकता है या उसका एग्जैक्ट मल्टीपल नहीं हो सकता है। तो जहाँ पर हमारे दोनों डेटा वेक्टर की लंबाई बराबर होगी, उसका भी ऑपरेशन आपने बहुत बार जैसे बाकी ऑपरेशन किए ऐसे यहाँ भी होगा। आपको हम उसको आर सॉफ्टवेयर में करके दिखाएंगे। यहाँ पर हम उदाहरण के लिए ये वाला डेटा वेक्टर ले रहे हैं जिसमें से दूसरे डेटा वेक्टर की लंबाई है दो और जो पहले डेटा वेक्टर की लंबाई है चार, उससे का ये एग्जैक्ट मल्टीपल है। अब क्या होगा, यह दोनों नंबर यहाँ से उठेंगे और ये दोनों नंबर यहाँ पर आ जाएंगे और इनका मॉडलो डिवीज़न हो जाएगा, दो का दो के साथ में, तीन का तीन के साथ में, और जो भी उनका दो के दो के साथ में मॉडलो डिवीज़न में उत्तर क्या आ जाएगा शून्य, और तीन का तीन के साथ में मॉडलो डिवीज़न में रिमाइंडर क्या आ जाएगा शून्य। और ये जो हमारा क्या हुआ, जो भी पहली पोजीशन में था पहले वेक्टर में, उसका दूसरे डेटा वेक्टर की पहली पोजीशन के साथ में मॉडलो डिवीज़न हो गया, और जो हमारा डेटा वेक्टर वन में दूसरी पोजीशन पे था वही हमारा डेटा वेक्टर टू की दूसरी पोजीशन में जो वैल्यू थी उसके साथ में इसका मॉडुलो डिवीज़न हो गया। अब ये फिर से दो और तीन यहाँ से उठेगा और ये उठ करके पाँच और सात के साथ आ जाएगा। तो जो भी हमारा यहाँ पे पहली पोजीशन पे है पाँच और दो का मॉडुलो डिवीज़न हो जाएगा, और जो हमारा दूसरी पोजीशन पे है सात और तीन उसका हमारा मॉडुलो डिवीज़न हो जाएगा, और दोनों के केस में हमारा जो रिमाइंडर कितना कितना आएगा एक एक, तो आपको यहाँ पे उत्तर मिल जाएगा एक एक। और इसी ऑपरेशन को आप अगर आर सॉफ्टवेयर में करने की कोशिश करेंगे तो इसका देखिए स्क्रीनशॉट यहाँ पे दिया हुआ है। अब हम जो अपना एक और उदाहरण है हम उसको लेने की कोशिश करते हैं, और इसमें से मैंने दोनों डेटा वेक्टर्स में से छोटे डेटा वेक्टर की जो लंबाई है उसको हमने बड़े डेटा वेक्टर की लंबाई का एग्जैक्ट मल्टीपल नहीं रखा है। तो देखिए ये आपका पहला डेटा वेक्टर है जिसकी लंबाई है तीन, इसमें तीन एलिमेंट्स हैं दो, तीन और पाँच। और दूसरा डेटा वेक्टर हमारा है जिसमें हमारे पास लंबाई है दो, इसमें हमारे पास दो वैल्यूज़ हैं दो और तीन। अब जब इनका मॉडुलो डिवीज़न होगा तो क्या होगा, कि यह दोनों नंबर दो और तीन उठ करके यहाँ पर आएँगे और इनका ये जो पहली दो पोजीशंस पर नंबर हैं उनके साथ में मॉडुलो डिवीज़न हो जाएगा। तो क्या होगा, दो का दो के साथ में होगा और तीन का तीन के साथ में होगा। और दो को दो से हम जब और तीन को तीन से जब हम डिवाइड करेंगे, भाग देंगे, तो उसका रिमाइंडर कितना आएगा, ज़ीरो ज़ीरो। अब इसके बाद क्या होगा, ये फिर से दो और तीन उठेगा और यह उठ करके यहाँ पर आएगा। तो पाँच के साथ में इस दो का मॉडुलो डिवीज़न हो जाएगा, जो देखिए यहाँ पर दिया हुआ है, और इसके आगे यहाँ पे कोई नंबर नहीं है तो इस तीन का यहाँ पे कोई भी मॉडुलो डिवीज़न नहीं होगा। और साथ में आर आपको एक वार्निंग मैसेज भी के देगा कि यहाँ पर जो छोटे डेटा वेक्टर की लंबाई बड़े डेटा वेक्टर की लंबाई का एग्जैक्ट मल्टीपल नहीं है। और यहाँ पे आपको ये देखना पड़ेगा कि ये जो मिस्टेक हो रही है, ये, ये आर से मिस्टेक हो रही है या आपने प्रोग्रामिंग में कुछ मिस्टेक करी है और आप इसी चीज़ को निकालना चाहते हो। और यहाँ पे देखिए ये इसका स्क्रीनशॉट भी मैंने आपको दिया हुआ है। अब हम इसी ऑपरेशन को ज़रा सा आपको आर सॉफ्टवेयर में करके दिखाते हैं, जिससे कि आपको थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आ जाएगा। तो देखिए अब हमने यहाँ पे किया सपोज नाइन और मॉडुलो डिवीजन बाई here, यहाँ से मैंने किया चार के साथ में, तो कितना हो जाएगा फोर टू ज़ा एट और रिमाइंडर कितना बचेगा एक, उत्तर आ गया एक। अब हम अगर हम नौ को तीन के साथ में करेंगे तो थ्री थ्री ज़ा नाइन और रिमाइंडर बचेगा शून्य, तो देखिए उत्तर आ गया शून्य। अब हम यहाँ पे डेटा वेक्टर लेते हैं। मैंने यहाँ पे डेटा वेक्टर ले लिया से छः सात आठ और नौ, और इसको मैंने मॉडुलो डिवीज़न किया सपोज पाँच के साथ में। अब आप देखिए क्या होगा, छः को जब हम पाँच से डिवाइड करेंगे उत्तर आएगा रिमाइंडर का एक, और ऐसे ही जब हम सात को पाँच से भाग देंगे तो रिमाइंडर कितना आएगा दो, आठ को पाँच से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर कितना आएगा तीन, और नौ को पाँच से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर कितना आएगा चार। इसी चीज़ को अब हम ज़रा सा आगे बढ़ाते हैं और अपने दूसरे वेक्टर डेटा वेक्टर के अंदर भी ज़रा हम यहाँ पे एक डेटा वेक्टर ले लेते हैं, सपोज तीन पाँच दो और चार। तो अब यहाँ पे आप अगर देखेंगे तो मैंने दोनों डेटा वेक्टर की लंबाई मैंने बराबर रखी हुई है। तो ये जो दूसरे डेटा वेक्टर के संख्याएं हैं तीन पाँच दो और चार, इनका हमारा जो पहले डेटा वेक्टर की संख्याएं हैं छः सात आठ और नौ, इनके साथ में मॉडुलो डिवीज़न हो जाएगा और जो इनकी रिस्पेक्टिव पोजीशन है उसी के साथ में इनका होगा। और जब आप इसका उत्तर देखेंगे तो क्या आएगा, देखिए ऐसे, क्यों?
छः का तीन के साथ में मॉडलो डिवीज़न रिमाइंडर बचेगा शून्य, सात का पाँच के साथ में मॉडलो डिवीज़न उत्तर बचेगा दो, रिमाइंडर आपका आएगा दो, और आठ का दो के साथ में मॉडलो डिवीज़न टू फोर ज़ा एट तो उसमें से रिमाइंडर बचेगा शून्य, और नौ का चार के साथ में डिवीज़न मॉडलो डिवीज़न तो उत्तर आएगा फोर टू ज़ा एट और रिमाइंडर बचेगा एक। अब इसी में हम एक काम करते हैं कि हम दूसरे वेक्टर की जो लंबाई को दो कर देते हैं। तो इसको मैंने दो इसलिए किया है सो that कि ये हमारे पहले डेटा वेक्टर में जितने भी संख्या है उसका ये एग्जैक्ट मल्टीपल है। अब क्या होगा, ये जो मॉडलो डिवीज़न है, ये ये जो तीन और पाँच का पहले छः और सात पे होगा और फिर आठ और नौ पर होगा। आप देखेंगे तो आपको उत्तर मिल जाएगा ज़ीरो दो दो चार। अब यहीं पर अगर हम इसमें ही इसकी लंबाई को, अपने दूसरे डेटा वेक्टर की लंबाई को अगर हम ऐसा कर देते हैं कि जो जो हमारे पहले डेटा वेक्टर की लंबाई की एग्जैक्ट मल्टीपल नहीं है, तो आप ये देखेंगे कि इसका उत्तर में क्या हो जाएगा कि ये जो तीन पाँच और दो है, ये इसकी जो पहली तीन पोजीशन पे संख्याएँ हैं छः सात और आठ, उसके साथ में मॉडलो डिवीज़न होगा। छः का मॉडलो डिवीज़न तीन के साथ में रिमाइंडर आएगा शून्य, सात का पाँच के साथ में मॉडलो डिवीज़न उत्तर आएगा दो, आठ का दो के साथ में मॉडलो डिवीज़न उत्तर आएगा शून्य, और नौ का जब तीन के साथ में मॉडलो डिवीज़न होगा तो उत्तर आएगा शून्य। इसी और साथ में लेकिन इसके आगे पाँच और दो से मॉडलो डिवीज़न करने के लिए यहाँ पर कोई संख्या नहीं है, तो इसलिए इसने आपको यहाँ पे वार्निंग मैसेज दे दिया और उसने फिर से कहा कि जो छोटे डेटा वेक्टर की लंबाई है वो बड़े डेटा वेक्टर की लंबाई का एग्जैक्ट मल्टीपल नहीं है। अब आप देखिए तो यहाँ पर ये ऑपरेशन करना बहुत ही आसान काम है और साथ ही अब हम इस लेक्चर को यहाँ पे समाप्त करते हैं। और आपने देखा कि चाहे हमारे पावर ऑपरेटर हों, चाहे हमारे मॉडलो डिवीज़न हो, चाहे इंटीजर डिवीज़न हो, इनका कार्य करने की जो मेथडोलॉजी है वो तो एक सी है। वो बिल्कुल वैसे ही है जैसे आपने एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीज़न में किया था। अब ये हमारे अलग-अलग ऑपरेशंस हैं, तो इनके हमारे जब हम प्रोग्रामिंग करेंगे तो इनके हमारे अलग-अलग तरीके के इस्तेमाल होंगे। तो अभी हम जो कार्य कर रहे हैं वो तो ये कर रहे हैं कि एक प्रोग्रामिंग करने के लिए हमारे प्रोग्रामिंग के कौन-कौन से छोटे-छोटे से टूल होते हैं उनको हम सीखने की कोशिश कर रहे हैं। और साथ ही हम यह भी सीखने की कोशिश कर रहे हैं कि अगर मुझे कोई मैथमेटिकल ऑपरेशन आर में करना है तो वो किस तरीके से किया जाए, और साथ ही हम जो मैथमेटिकल ऑपरेटर यहाँ पे इस्तेमाल कर रहे हैं उसको आर किस तरीके से समझ रहा है। जब तक कि हम दोनों का हमारा सामंजस्य नहीं होगा कि हम जो कार्य करना चाहते हैं और जो आर समझ रहा है, अगर हम एक दूसरे की बात को नहीं समझेंगे, हम अपनी प्रोग्रामिंग में जो कार्य करना चाहते हैं उसको हम ठीक से भाषा में नहीं लिख पाएंगे, और जब हमारी आर प्रोग्रामिंग की भाषा ठीक नहीं होगी तो आर भी ठीक से समझ नहीं पाएगा, हम भी नहीं ठीक से लिख पाएंगे और हमारा कार्य नहीं हो पाएगा। इसका अर्थ क्या हुआ कि आपको आर की भाषा समझनी है और आर को आपकी भाषा समझनी है। इसी को समझने के लिए आप एक काम करिए, आप छोटे-छोटे से उदाहरण लीजिए, उसको पहले अपने हाथों से करिए, अपना कलम और अपना कागज़ इस्तेमाल करिए और उसके बाद में उसी ऑपरेशन को आर सॉफ्टवेयर में करने की कोशिश करिए और देखिए कि क्या आपको वही उत्तर मिलता है और आपको वही उत्तर मिलना चाहिए। आप इन चीज़ों की प्रैक्टिस करिए और हम आपको अगले लेक्चर में कुछ और कंप्यूटेशन के टूल्स लेकर के फिर से आपके साथ मिलने आएंगे। तब तक के लिए गुड बाय।